रूही का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस प्रतीक्षा होनमुखे ने yeh rishta kya kehlata hai को लेकर बड़ा खुलासा किया है। एक्ट्रेस ने इंटरव्यू के दौरान yeh rishta kya kehlata hai के आगे की पूरी कहानी बता डाली। प्रतीक्षा होनमुखे ने बताया कि आने वाले दिनों में अक्षरा की डेथ हो जाएगी। अक्षरा की डेथ की वजह से कहानी पलट जाएगी। कहानी में 360 डिग्री चेंज आ जाएगा और यहीं से अभीरा की किस्मत बदल जाएगी। रूही उर्फ प्रतीक्षा ने आज तक को दिए एक इंटरव्यू में कहा, रूही और अरमान की लव स्टोरी शुरू होगी, लेकिन तभी अभीरा का रोड साइड मजनू अक्षरा को मार डालेगा। अक्षरा जानी मानी वकील रहती हैं, इसलिए अरमान अक्षरा की बहुत इज्जत करता है। जब अक्षरा की डेथ होने वाली होती है तब अक्षरा अरमान से वादा लेती है। इस वादे की वजह से अरमान अपनी दादी शाह के खिलाफ जाकर अभीरा से शादी कर लेता है। प्रतीक्षा आगे कहती है, अरमान की शादी अभीरा से हो जाएगी और मेरी शादी अरमान के छोटे भाई रोहित से हो जाएगी। जब अरमान अभीरा के साथ पोद्दार हाउस आएगा तब मेरा प्यार नफरत में बदल जाएगा। मैं अभीरा को बिल्कुल पसंद नहीं करूंगी क्योंकि उसकी वजह से अरमान मुझसे दूर हो जाएगा। वहीं उसकी माँ की वजह से मेरी माताश्री की डेथ हुई थी। इसके आगे क्या होगा मुझे नहीं पता। प्रतीक्षा का इंटरव्यू सुनने के बाद लोग उसे गुम है किसी के प्यार में का रीमेक बता रहे हैं। लोगों का कहना है कि मेकर्स को कुछ समझ नहीं आया, इसलिए उन्होंने दूसरे सीरियल की कहानी को हूबहू कॉपी कर लिया। वहीं कुछ यूजर्स प्रतीक्षा का मजाक उड़ा रहे हैं। उनका कहना है कि प्रतीक्षा ने बातों ही बातों में आने वाले एक महीने की कहानी बता दी। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.